हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी से आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। मैं आप लोगों के सामने इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट एंड डिवाइसेस, जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग सेकेंड सेम का सब्जेक्ट है, उसका एक चैप्टर मैं आप लोगों के सामने जो उससे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ, जिसका चैप्टर थ्री है वोल्टेज एंड करंट सोर्स। इससे कुल मिला करके पाँच या छः क्वेश्चन जो है बीटी बोर्ड के एग्जामिनेशन के लिए बनते हैं। यह यह एक बहुत ही छोटा चैप्टर है पर बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इसका लगभग fifty percent portion first sessional के पहले आप लोगों को क्लास में पढ़ाया जा चुका है, बट फिर भी उसको एक बार रिव्यू करते हैं। तो जैसे इसमें एक क्वेश्चन दिया हुआ है, एक आइडियल तथा प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स को उसके सर्किट डायग्राम तथा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के माध्यम से समझाइए, दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है। वैसे आप इस क्वेश्चन का आंसर राहुल बाधवा की जो <clears throat> जो बुक है इसे आप प्रीफर कर सकते हैं। इसके पेज नंबर सिक्सटी सेवन और सिक्सटी एट पर इसका जो है आ, पूरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। जैसे इसमें आपसे क्वेश्चन किया गया है कि जो आइडियल वोल्टेज सोर्स जो होता है वो क्या होता है। देखिए यहाँ पर ये हेडिंग दिया हुआ है, ठीक है। आइडियल वोल्टेज सोर्स को, को डायग्राम के द्वारा जब आप समझेंगे, इसमें देखेंगे कि जो इसमें जो रजिस्टेंस जो होता है, यहाँ पर आप देखिए <clears throat> जो रजिस्टेंस होता है एक आइडियल एसी वोल्टेज सोर्स या डीसी वोल्टेज सोर्स का वो जीरो होता है और इसमें जो करंट होती है वो बिल्कुल जो टर्मिनल वोल्टेज होता है, यानी कि जो सोर्स का जो वोल्टेज होता है वही टर्मिनल का वोल्टेज होता है। यहाँ पर डायग्राम में आप देख सकते हैं वी एस और वी टी, सोर्स वोल्टेज और टर्मिनल टर्मिनल वोल्टेज दोनों जो होते हैं वो इक्वल होते हैं, ठीक है। वहीं जब प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स की बात करते हैं तो यहाँ आप देखिए वी एस के आ, जो एसी वोल्टेज सोर्स है और डीसी वोल्टेज सोर्स है, दोनों में इसके समांतर में आ, इसमें जेड एस इम्पीडेंस और आर एस जो है एक रजिस्टेंस के रूप में लगा हुआ है। और यहाँ पर <clears throat> एक उदाहरण के तौर पर दिया हुआ है कि जो आइडियल जो प्रैक्टिकल वोल्टेज होता है वो आइडियल वोल्टेज सोर्स के कंपैरिजन में जो होता है वो कम होता है। उसके बाद से जो आपका सेकंड क्वेश्चन है, इसमें आइडियल करंट सोर्स और प्रैक्टिकल करंट सोर्स को उसको बताया गया है कि सर्किट डायग्राम के द्वारा समझाइए तथा दोनों में जो बेसिक डिफरेंस क्या है। इसके लिए आप राहुल बाधवा की ही जो बुक है, ठीक है, उसका पेज नंबर सेवेंटी और सेवेंटी से लेकर के सेवेंटी टू तक आप रिफर कर सकते हैं। आ, वैसे देखिए करंट सोर्स का कोई अपने आप में एग्जिस्टेंस नहीं होता है अकेले। वोल्टेज सोर्स को ही हम क्या करते हैं, एक करंट सोर्स के रूप में परिवर्तित करके करंट सोर्स जो है प्राप्त कर सकते। जैसे कि यहाँ पर देखिए एक व्यवहारिक धारा स्रोत का प्रतीक दिया हुआ है, जिसमें इसके पैरेलल में हमने इम्पीडेंस या रजिस्टेंस के रूप में हमने जो सोर्स है IS के पैरेलल में हमने ZS लगा दिया, तो वह क्या बन गया है, प्रैक्टिकल करंट सोर्स का प्रतीक बन गया है। और <clears throat> और जैसे ही इसमें हमने कोई लोड इम्पीडेंस ZL आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पर हमने लगाया हुआ है, ठीक है, जिसमें लोड करंट IL और ZS में जो करंट फ्लो कर रही है वो I1, वही जो सोर्स करंट है वही दो भागों में बटी हुई है, जिसको हमने I1 और IL का नाम दिया हुआ है। इसके लिए एक छोटा सा कैलकुलेशन यहाँ पर दिया हुआ है, आप उसको देख सकते हैं। आ, उस पर हमने जो है कि इस सर्किट में हमने के सी एल और के बी एल लगा करके यहाँ पर निकाला हुआ है। हाँ, कि जब कोई प्रैक्टिकल करंट सोर्स की बात करते हैं तो उसमें I L और I S की जो वैल्यू होती है वो लगभग बराबर होती है, ठीक है। वैसे प्रैक्टिकल जैसे हमने वोल्टेज सोर्स की बात की थी, वैसे आइडियल करंट सोर्स में भी जो होता है, जो टर्मिनल पर जो करंट सोर्स हमको मिलता है वो आ, जो प्रैक्टिकल वोल्टेज करंट सोर्स में जो हमें करंट मिलती है वो आइडियल करंट सोर्स के मुकाबले कम होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस डायग्राम में कि व्यवहारिक धारा स्रोत का लोड करंट लोड प्रतिरोध के बीच में ग्राफ खींच।